काशीराम एक गरीब मजदूर था। वो सेठ दुलीचंद के यहाँ आटा मिल में काम करता था। एक बार कई दिनों तक मूसलाधार बारिश होने के कारण मिल में पानी भर गया। कई दिनों तक पानी जमा रहने के कारण मिल का काफी सारा आटा खराब हो गया, जिससे मिल के मालिक दुलीचंद को काफी नुकसान हुआ।
अब मिल को काफी घाटा हुआ है। ऐसे में हम इतने सारे वर्करों को सैलरी देना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। हाँ, हमें मिल के वर्करों की छटाई करनी पड़ेगी। ऐसा करो, वो वर्कर जिनका काम ज्यादा जरूरी नहीं है उन्हें उनकी बकाया राशि देकर निकाल दो।
मैनेजर ने छटाई का काम शुरू किया और बदकिस्मती से काशीराम का नाम भी उन मजदूरों की लिस्ट में आ गया जिनको मिल से निकालना था। मजदूरों पर तो जैसे बिजली ही गिर पड़ी। सारे मजदूर इकट्ठा होकर दुलीचंद के पास गए और उनसे कहा,
ऐसा मत कीजिए मालिक, ऐसे अचानक से आप हमें काम से निकालेंगे तो हम तो बर्बाद ही हो जाएंगे। देखो, मिल को काफी घाटा हुआ है, ऐसे में तुम सबको तनख्वाह देना मेरे बस की बात नहीं है, इसलिए तुम सब लोग कहीं और अपना इंतजाम देख लो, ठीक है?
मजदूर मिन्नत करते रह गए, मगर दुलीचंद टस से मस नहीं हुआ। आखिरकार मजदूरों ने हार मान ली और वहां से चले गए।
अरे चलो भाई, यहाँ अपनी फरियाद सुनने वाला कोई नहीं है। वैसे भी आजकल गरीबों की सुनता कौन है।
काशीराम भी बाकी मजदूरों के साथ मिल से निकल गया।
ए भगवान, नौकरी तो चली गई, अब मैं अपना घर कैसे चलाऊंगा?
काशीराम के परिवार में उसकी पत्नी और छह साल का एक बेटा मुन्ना था। वो शहर की झुग्गियों में से एक में किराए पर रहता था। नौकरी जाने के एक महीने तक तो घर में बची जमा पूंजी से किसी तरह गुजारा चला, मगर महीना बीतते ही उनकी हालत खराब होने लगी। काशीराम रोज सुबह काम की तलाश में निकलता और शाम को निराश होकर वापस लौट आता। इसी तरह दो महीने गुजर गए। एक दिन सुबह सुबह उनका मकान मालिक आ धमका।
काशीराम, दो महीने हो गए हैं, मेरा किराया निकालो, नहीं तो मकान खाली करो।
अब थोड़ी दया कीजिए मालिक, घर में एक फूटी कौड़ी नहीं है। दो दिन से पूरा परिवार बस पानी पी पी कर गुजारा कर रहा है। हमें कुछ समय और दे दीजिए।
नहीं नहीं, अब एक मिनट का भी समय नहीं दे सकता। दूसरा किराएदार पैसों के साथ खड़ा है, तुम्हारी वजह से ही मैंने उसे रोक रखा है। किराया दो या घंटे भर में मेरा मकान खाली करो।
बेचारा काशीराम निराश हो गया। घर में से पैसे तो ऐसे गायब थे जैसे चील के घोंसले से मांस। आखिरकार बेचारे को अपनी बीवी बच्चे के साथ घर खाली करना ही पड़ा। दिन भर तपती धूप में वो अपने परिवार के साथ भटकता रहा। इस तरह दिन भर तपती धूप में खाली पेट भटकने से उसके बच्ची की तबीयत खराब हो गई। उसका बदन बुखार से तपने लगा। काशीराम और उसकी पत्नी घबरा गए। अजी देखो ना मुन्ने को क्या हो गया है, आंखें ही नहीं खोल रहा है। काशीराम ने देखा कि मुन्ने की आंखें सचमुच बंद थी। वो बेहोश हो गया था। काशीराम के हाथ पांव ठंडे पड़ गए। अरे देख क्या रहे हो, कुछ करो ना। हाय मेरा बच्चा, अरे एक बार अपने मिल के मालिक से जाकर तो कहो, मुन्ना की हालत सुनकर उनका दिल पसीज जाएगा। अब काशीराम अपनी पत्नी को कैसे समझाता कि उसके मालिक का दिल नहीं है, पत्थर है। जो आदमी बिना एक पल भी सोचे 500 मजदूरों को एक झटके में नौकरी से निकालकर बेसहारा कर सकता है, उसके दिल में एक मजदूर के बच्चे के लिए दया कैसे उपजती। फिर भी पत्नी के कहने पर वो एक नामुमकिन सी आस लिए दुलीचंद के बंगले पर गया।
क्या है? मालिक, बच्चे की तबीयत बहुत खराब है, कुछ मदद कर दीजिए मालिक, भगवान भला करेगा आपका। अरे मैंने क्या तुम्हारे बच्चे का ठेका ले रखा है, है? एक तो मैं वैसे ही घाटे में चल रहा हूँ, ऊपर से अगर खैरात बांटने लगा तो मुझे भी तुम्हारी तरह भीख मांगनी पड़ेगी। अब चलो दफा हो जाओ यहाँ से। चौकीदार, अरे चौकीदार कहाँ मर गया? अरे इसे बाहर निकालो और आइंदा से बिना मुझसे पूछे किसी को भी अंदर मत भेजना।
काशीराम निराश होकर वहां से चल दिया।
मैं भी न जाने क्यों बिंदु की बातों में आ गया। जानता था मदद तो मिलेगी नहीं, उल्टे दुत्कार और मिलेगी।
काशीराम को न पैसे मिले और न ही कहीं सिर छुपाने की जगह। हार कर काशीराम और उसके परिवार ने फुटपाथ पर शरण ली। इसी तरह शाम घिर आई। गर्मी कम हो जाने की वजह से उसके बच्चे को कुछ राहत मिली। उसने अपनी आंखें खोली। उसे होश में आता देखकर काशीराम और बिंदु को कुछ राहत मिली।
माँ, माँ मुझे बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दो ना माँ। सिर्फ एक रोटी दे दो माँ, और कुछ नहीं चाहिए। कल से कुछ नहीं खाया है माँ।
बच्चे के मुंह से ऐसी बात सुनकर काशीराम और बिंदु का दिल रो पड़ा।
बस अभी मैं अपने मुन्ने के लिए खाना लाता हूँ, ठीक है? तुम बस थोड़ी देर आराम करो बेटा, मैं अभी आता हूँ।
इतना कहकर वो उठा और जाने लगा। कहाँ जा रहे हो?
मेरा मुन्ना भूख से तड़प रहा है, उसके लिए खाना लाने जा रहा हूँ, चाहे उसके लिए मुझे जो भी करना पड़े।
काशीराम वहां से चला और एक वड़ा पाव के ठेले पर पहुंचा।
एक पाव दे दो भैया, मेरा बच्चा भूख से तड़प रहा है।
एक वड़ा पाव के आठ रुपए लगेंगे।
भैया अभी तो मेरे पास पैसे नहीं है।
मदद कर दो मेरी, मैं तुम्हारे पैसे जल्दी ही चुका दूँगा।
चल हट यहाँ से, भाग यहाँ से। न जाने कहाँ कहाँ से चले आते हैं धंधे के टाइम पर दिमाग खोटी करने। चल निकल।
काशीराम ने आव देखा न ताव ठेले पर रखा एक वड़ा पाव उठाया और वहाँ से भाग गया।
अरे अरे चोर चोर चोर!
मगर तब तक काशीराम वहाँ से भाग चुका था। उस रात फुटपाथ पर उनका बच्चा सोया हुआ था। काशीराम उसके सिरहाने बैठा हुआ था और बिंदु बच्चे के माथे पर ठंडे पानी की पट्टी रख रही थी। तभी वहाँ से कई मोटरसाइकिल सवार लड़के तेज शोर मचाते हुए निकले। वो सब शराब पिए हुए थे और बाइक बहुत तेज चला रहे थे। तभी उनमें से एक बाइक वाला लड़का अपना संतुलन खो देता है और धड़ाम से बिजली के खंभे से टकरा जाता है। उसके सिर में भयानक चोट लगती है। वो वहीं गिर जाता है और उसकी बाइक उसके ही पैर पर गिर जाती है। उसके मुँह से एक भयानक चीख निकलती है और वो वहीं बेहोश हो जाता है। ये सब देखकर काशीराम और उसकी पत्नी सहम जाते हैं।
अरे मरने दो मुझे उससे क्या, है? मैंने थोड़े ही उससे कहा था कि शराब पीकर गाड़ी चलाओ।
देखो, कहीं मर ना गया हो। कैसी बात करते हो? ये भी तो किसी का बेटा होगा। चलो देखते हैं। दोनों वहाँ जाते हैं। लड़के के सिर से बेतहाशा खून बह रहा था। काशीराम और बिंदु ज़ोर लगाकर बाइक को उठाते हैं। लड़के का पाँव टेढ़ा हो रखा था। ज़ाहिर सी बात थी कि उसके पाँव की हड्डी टूट चुकी थी। बिंदु ने जल्दी से अपनी साड़ी का आंचल फाड़ा और लड़के के सिर में बाँध दिया।
सांस तो चल रही है, अस्पताल ले जाना होगा, मगर अस्पताल तो यहाँ से काफ़ी दूर है, कैसे ले जाएँगे?
तभी उसकी नज़र सड़क पर रखे एक हाथ गाड़ी पर पड़ती है। उसके दिमाग में एक आइडिया आता है। बिंदु और कांशीराम दोनों बड़ी मुश्किल से उस लड़के को उस पर लाद देते हैं। अस्पताल में लड़के के मोबाइल से उसके पिता का नंबर मिलता है, जिससे उसके घर सूचना दी जाती है। लड़के के माँ और बाप दौड़े दौड़े आते हैं। उसका बाप कोई और नहीं, बल्कि सेठ दुलीचंद ही था।
पंद्रह मिनट की और देर हो जाती तो आपके लड़के का बचना नामुमकिन था। वो तो भला हो उस आदमी का जो आपके लड़के को ठीक समय पर यहाँ ले आया।
कौन है वो डॉक्टर साहब? मुझे एक बार उस फरिश्ते के पास ले चलिए।
डॉक्टर दुलीचंद को काशीराम से मिलवाता है। काशीराम को देखते ही दुलीचंद की आँखों में आँसू आ जाते हैं। वो काशीराम के पैरों में गिर जाता है।
अरे अरे सेठ जी, ये आप क्या कर रहे हैं? अब मुझे माफ़ कर दो काशीराम, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलूक किया था, मगर तुमने मेरी बुराई का बदला अच्छाई से दिया है। आज अगर तुम न होते तो मेरा बेटा भी ज़िंदा न होता।
अब तुम मुझे प्रायश्चित करने का मौका दो।
इसके बाद दुलीचंद ने न सिर्फ़ काशीराम को अपने बंगले में एक अच्छी नौकरी दी, बल्कि उसे अपने बंगले में रहने की जगह भी दी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।